Hi guys, welcome back to my channel. आप सबने सोचा होगा ना कि इतने टाइम से मैं वीडियोस अपलोड क्यों नहीं कर रही थी। एक रीज़न था जिस वजह से मैं वीडियोस अपलोड नहीं कर पा रही थी। तो अभी जैसे कि आप सबको पता है कि लॉकडाउन चल रहा है, कोई घर से बाहर जा नहीं सकता, कोई अंदर आ नहीं सकता। तो चलिए कुछ नया कर लेते हैं, मतलब लॉकडाउन में घर बैठे ही हम dance सीखते हैं, है ना। बहुत इंटरेस्टिंग बात है ना। तो हम कैसे dance सीखेंगे, मैं आप सबके लिए एक सीरीज़ लेके आऊँगी, एक dance ट्यूटोरियल लेके आऊँगी। तो इसमें हम क्या करेंगे, मतलब किस टाइप का dance होगा हम वो सीखेंगे। सबसे पहले हम सीखेंगे कि dance करने से पहले हमको क्या क्या करना चाहिए। मतलब एक स्टूडेंट आता है dance करने के लिए तो उससे पहले उसको क्या क्या करना चाहिए, मतलब उसको बॉडी को कैसे प्रिपेयर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम पूरा बॉडी का वार्म अप करेंगे। सर से लेके पाँव तक पूरा बॉडी का वार्म अप होना चाहिए। अगर ऐसे होगा तो हम जब भी dance करेंगे तो हमें dance करने के लिए बिल्कुल भी डिफ़िकल्टी फेस नहीं करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं हेड मूवमेंट कर रही हूँ, देखिए left right left right left right. उसके बाद हम करेंगे up down up down up down. इसके बाद हम पूरे हेड को सर्कुलर मोशन में घुमाएंगे। देखिए इस तरह से ऐसे करेंगे तो हम जब भी dance करेंगे तो उस टाइम अगर कुछ ऐसा हेड मूवमेंट होगा तो हम बिल्कुल इजीली कर पाएंगे। इसके बाद हम करेंगे शोल्डर मूवमेंट। देखिए इस तरह से घुमाइए, धीरे धीरे करके आगे से लेके पीछे तक घुमाना है, फिर पीछे से लेके आगे से घुमाना है। देखिए इस तरह से हो गया। अब हाथ को ओपन करेंगे, क्लोज करेंगे, ओपन करेंगे, क्लोज करेंगे, इस तरह से कंटिन्यू करेंगे। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितने समय तक ये सब करेंगे। अगर आप स्टेज में dance करने के लिए जा रहे हैं तो थोड़ा 5-10 मिनट कर सकते हैं। अगर घर पे प्रैक्टिस करने के लिए कर रहे हैं तो आधा घंटा करेंगे। इसके बाद देखिए मैं हाथ की उंगलियों को कैसे घुमा रही हूँ, आप बिल्कुल इसी तरह करिए और अंदर से लेके बाहर ऐसे छोड़ना है, ऐसे ऐसे करके आप करेंगे। इसके बाद हम कमर हिलाएंगे, दोनों साइड में ऐसे ऐसे करके हिलाना है, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट। उसके बाद आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे। इसके बाद हम कमर को घुमाएंगे, जैसे हम सर को घुमा रहे थे बिल्कुल इसी तरह से कमर को घुमाएंगे।
ये 5 मिनट का warm up है। अगर आप ज़्यादा देखना चाहते हैं, वैसे तो बहुत सारी हैं, अगर आप ज़्यादा देखना चाहते हैं तो मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगी। इसके बाद हम आए हैं पैर के पास। देखिए इस तरह से उठा उठा के ऊपर नीचे ऊपर नीचे करना है। उसके बाद पैर को ऐसे हिलाना है। देखिए बिल्कुल इसी तरह से करना है। इसके बाद हम करेंगे पैर को एक साइड से उठाएंगे इस तरह से, बिल्कुल इसे टाइट करके रखेंगे। उसके बाद आगे लेके फिर आगे नीचे टच करेंगे, फिर वापस लेके आ जाएंगे, दोबारा ऐसे करेंगे। इसी तरह से आपको कंटिन्यू करना है। ये आगे हो गया है। अब हम साइड में करेंगे। देखिए इस तरह से पहले आगे लेंगे, उसके बाद साइड में, उसके बाद हम पीछे जाएंगे, मतलब पीछे की तरफ पैर को ऐसे फेंकेंगे जोर से, इस तरह से बिल्कुल टाइट करना है। याद रखना कभी पैर को लूज नहीं करना है। आपको उसी तरह से ऑपोजिट लेग में भी करना है। इसके बाद हम पैर को जोड़ के नीचे की तरफ जाएंगे, फिर ऊपर की तरफ उठेंगे, फिर से नीचे की तरफ जाएंगे और फिर ऊपर की तरफ रहेंगे और बॉडी को बिल्कुल स्ट्रेट रखना है। इसके बाद हम पैर को थोड़ा सा ओपन करेंगे, ऐसे खोल देंगे, देखिए इस तरह से। उसके बाद हम पैर को नीचे लेके जाएंगे हाफ तक और ऊपर उठेंगे, फिर नीचे लेके जाएंगे हाफ तक और फिर ऊपर उठेंगे। ये इस वीडियो का फर्स्ट पार्ट है और सेकंड पार्ट में हम सीखेंगे मुद्राएं। मुद्राएं आप सोच रहे होंगे ना, मुद्राएं क्यों? जी हाँ, मुद्राएं क्योंकि ये ओडिसी डांस का ट्यूटोरियल है और ओडिसी डांस का ट्यूटोरियल ख़त्म होने के बाद मैं किसी और डांस का ट्यूटोरियल जल्द ही आपके पास लेके आऊँगी।